त Bree्ट आज भेस्फ़ेशा बिलाज अप ikke करना है और इसमने में बहुत सारे बरेंफ़ों है हमारी इतुराती है इस संपमें इतक्र réflexe यो बहुत साइप की राम वेड़ा इसके बीजाई हो ये। एक एलोवेरा की बाहर की डंडी स्टेंप जो हमने पहले एक वीडियो में आपको उगाना सिखाया था एलोवेरा, आप उसको देख सकते हैं और उससे एलोवेरा आपने घह में उगा सकते हैं उस स्टेम को आप काट लीजिए और उसको 3-4 घंटे तक भीगो के रखे पानी में ताकि उससे जो येलो एक बाहर होता है यहाँ पे वो निकल जाए और फिर उससे हम जूस बनाएंगे तो ये एलोवेरा की हमने स्टेम भीगो के रखी हुई है और जिंजर चाहिए थोड़ा और फोड़ा सथे लेमन तो इसके लीए सबसे पहले अब हम एलोवेरा को और थोड़ा हनी हम एलोवेरा को साइट से कट करेंगे जिससे के उसका जो पल्प है वो हम निकाल सके तो आप इस तरह से उसके सबसे पेहले काटे निकाल दीजिए और फिर उसकी एक कवरिंग हटा दीजिए रोज एलोवेरा का जूस पीने से बहुत ही फाइदा होता है हमारी बाटी को बाहर जो पैक्ट एलोवेरा जूस होते हैं वो भी आप ले सकते हैं पर घर का हेल्दी जूस आपको बहुत बेनिफीशल होगा इस तरह से आप उसके पूरी निकाल दीजिए फिर उसके छोटे पीसे करके और एक बाउन में ले लीजिए अरे तो फिर थोड़ी जिंजर जिंजर को भी आप कट कर लीजिए जिससे वह अच्छे से हम जब ग्राइंड करें तो अच्छे से ग्राइंड हो जाए हमने पहले ही जिंजर का आगी का जो ब्राउं ब्राउं कवरिंग होती हो भटा दिये और उसमें थोड़ा सा नीबू डाल देजिए और थोड़ा सा हनी अब यह साथ को भी मिचुचर में ने त्यार किया है इसे अपने ग्राइंडर में डाल दीजिए दूसर में इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए हाफ ग्लास के अराउं जिससे के वह अच्छे से ग्राइंड हो पाए इसे क्लोस करके और उसे मिक्सी में ग्राइंड कर दीजिए इसमेपन दीजिए अलोव रूसमेपन टूस्चे इससे केजिए प्रूसमेपन बड़ती है आप बहुत नहीं प्रॉपोटी के लिए बहुत सारे गुण है अब हमने इसको ग्रैंड कर दिया है और यह हमारा लगबग अलोगरा का जूस त्यार हो गया है अलोगरा कुछ जूस को बहुत ज्यादा देर तक आप रखे नहीं क्योंकि उसमें बहुत जल्दी पैक्टीरिया पैदा होते हैं तो आप जब बनाएं तो उसे उसी समय ही ले लीजिए आदे घंटे के अंदर अंदर यह जूस जैसे हमारा एक ग्लास राउंड जूस बनाएं तो इसमें आप सिरफ इतनी क्वांटिटी जूस की ही ले जब ले एक बार में अब इसको एक बार छान ले और फिर उसको आप खाली पेट सुभे ले ले या फिर जब आप चाहें तब ले ले thank you friends for watching keep watching changing corners subscribe to changing corners bye take care